Good evening students, YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में पानीपत के तृतीय युद्ध के परिणाम और इसमें मराठों की पराजय क्यों हुई, इनके कारणों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, इससे पहले वाले वीडियो में हमने पानीपत के तीनों युद्धों के बारे में, पानीपत का प्रथम युद्ध, पानीपत का द्वितीय युद्ध और पानीपत का तृतीय युद्ध, इन सब के बारे में अलग से वीडियो में आपको अच्छे से हमने समझाया था। तो आप यदि पहले वाले वीडियोस को देखेंगे तो आपको ये वीडियो भी अच्छा लगेगा। आप एक दूसरे सॉरी आप वीडियो को एक दूसरे से लिंक कर पाएंगे। और इतिहास विषय में ये महत्वपूर्ण टॉपिक है पानीपत के युद्ध। तो आप हमारे YouTube channel India old age पे वीडियोस देखिएगा। इतिहास विषय से संबंधित जो भी आप एग्जाम देते हो आपको उसमें सहायता मिलेगी, ठीक है। तो देखिएगा पानीपत का जो तृतीय युद्ध है इसके बारे में हमने पहले वाले वीडियो में अच्छे से पढ़ा था, उसकी घटनाओं के बारे में हमने पढ़ा था। अब आता है इसके परिणाम और मराठों की पराजय के कारण। तो देखिएगा चौदह जनवरी सत्रह सौ इकसठ ईस्वी को अहमदशाह अब्दाली और पेशवा बाजीराव के मध्य पानीपत का तृतीय युद्ध लड़ा जाता है और इसमें मराठों की पराजय हुई थी। और जो मतलब पानीपत का जो स्थल है यह हरियाणा राज्य में स्थित है और ये मतलब इतिहास की दृष्टि से महत्वपूर्ण स्थल है। यहाँ पे तीन तीन युद्ध जो लड़े गए हैं, ठीक है। तो देखिएगा, पढ़ते हैं पानीपत के तृतीय युद्ध के परिणाम और मराठों की पराजय के कारण। तो देखिएगा पानीपत के तृतीय युद्ध के परिणाम क्या थे। तो 14 जनवरी 1761 ईस्वी को पानीपत में मराठों और अहमद शाह अब्दाली के बीच में जो युद्ध हुआ इसमें मराठों की बुरी तरह से पराजय हुई थी, ठीक है। अब देखिएगा इसका परिणाम क्या होता है, अपार जनशक्ति का विनाश। तो देखिएगा एक कॉमन सी बात है कि भाई युद्ध होगा तो उसमें चाहे जीत किसी की भी हो, लेकिन उसमें जनशक्ति का विनाश तो होगा ही होगा, लोग तो दोनों साइड के मरेंगे, ठीक है। तो देखिएगा इस युद्ध में मराठों की अपार जनशक्ति नष्ट हो गई थी। लगभग पैंतालीस हजार सैनिक इस युद्ध में काम आए थे। एक लाख व्यक्तियों में से केवल कुछ हजार व्यक्ति ही अपनी जान बचाकर महाराष्ट्र पहुंचे। और प्रमुख नगरों में एक, सॉरी ये हमने अलग से ही कोई ऐसे ही पॉइंट आ गया इसमें, इसके लिए हमें आप माफ़ करें, ठीक है। तो देखिएगा जो पानीपत का तृतीय युद्ध है इसके परिणाम में जो महत्वपूर्ण परिणाम है वो ये हुआ कि भाई अपार जनशक्ति का विनाश होता है। फिर आता है पेशवा के प्रभाव का अंत, ठीक है। तो इस युद्ध में मराठों की पराजय ने पेशवा के प्रभाव का अंत कर दिया और मराठा संघ की एकता भी नष्ट होने लगी। तो हमने आपको पहले बताया था कि भाई जो पानीपत का तृतीय युद्ध है इसमें मतलब गुटबा गुटबंदी हुई थी और मराठों में आपस में भी मतलब मतभेद हो चुके थे और एक दूसरे का साथ उन्होंने अच्छे से नहीं दिया था, जिसके कारण जो मराठे हैं वो इस युद्ध में हारते हैं। तो मराठा संघ की एकता नष्ट हो जाती है और मराठों में पारस्परिक संघर्ष कलह होने के कारण उनकी शक्ति को गहरा आघात पहुंचा। पेशवा इन मराठों को अपने नियंत्रण में नहीं कर सका और धीरे धीरे उसकी शक्ति भी कम होती गई, ठीक है। उत्तरी भारत में मराठों का प्रभाव समाप्त होना। पानीपत की पराजय से उत्तरी भारत में मराठों का प्रभाव पूरी तरह से समाप्त हो गया था। दोआब तथा पंजाब प्रदेश उनके हाथ से निकल गए थे। अंग्रेजों का उत्थान। तो मराठों की पराजय ने अंग्रेजों के उत्थान में विशेष योगदान दिया, क्योंकि अब भारत में कोई शक्तिशाली जाति नहीं रही थी, क्योंकि मराठे हैं वो अलग से गुटबंद बना रखा बना रखा था उन लोगों ने, पेशवा एकदम से अकेला पड़ गया था। इस वजह से मतलब क्या है कि भारत में एकदम से राजनीतिक राजनीतिक उथल पुथल मची हुई थी और इन सब का फायदा उठाते हैं अंग्रेज, और अंग्रेजों के सामने अब कोई भी ऐसी शक्ति नहीं बची थी जो उनका मुकाबला कर सकती। अतः अंग्रेजी शक्ति का बड़ी तेजी से उत्थान प्रारंभ हुआ और अंग्रेजों ने एक तरह से देखे तो यहाँ पर अपना अधिकार ही कर लिया था, ठीक है। मुगलों का पतन। तो वैसे तो देखें तो भाई जो आपका ये है मतलब अकबर के बाद देख लो चाहिए या फिर आप औरंगजेब के बाद देख लो चाहिए, मतलब कि जो मुगल है उनका पतन हो ही गया था। तो देखिएगा पानीपत के युद्ध ने मुगलों को भी पतन के गर्त में धकेल दिया। उनमें अब इतनी शक्ति नहीं रह गई कि वे अंग्रेजों का सामना करने में सफल हो सकते। तो जो बाद के जो शासक हैं, औरंगजेब के बाद के जो शासक है वो सारे के सारे आ, मतलब शक्तिहीन ही थे। उनको एक तरह से बंदी बनाया गया और जो आने वाली शक्तियां हैं उन्होंने उनको निशाना बनाया और भारत पर अधिकार किया था। नैतिक प्रभाव। पानीपत की पराजय ने मराठों की मान और प्रतिष्ठा को धूल में मिला दिया। उनके अजेय शक्ति का कोई मूल्य नहीं रह गया और दूसरे राज्य उनकी मित्रता को प्राप्त करने में संकोच करने लगे, ठीक है। तो भाई जो मराठे हैं वो एक मराठा जो शक्ति है वो एक बहुत ही मतलब शक्तिशाली शक्ति मानी गई है। अब क्या है कि इस युद्ध में वो लोग हार गए थे, इनसे अब क्या होता है कि उनकी जो अजेय शक्ति थी, मतलब उनको कोई जीत नहीं सकता था ऐसा माना गया है, तो वो, वो मतलब अब उसका कोई मूल्य नहीं रह गया था और जो भारत के जो अन्य जो उनके पड़ोसी राज्य हैं वो भी अब उनसे दोस्ती करने में कतरा रहे थे, संकोच करने लगे थे, ठीक है। तो ये सब थे पानीपत के तृतीय युद्ध के परिणाम। अब हम पढ़ते हैं पानीपत के तृतीय युद्ध में मराठों की पराजय के क्या कारण हुए, ठीक है। ये टॉपिक बहुत ही महत्वपूर्ण है, कई बार एग्जाम में आ, मतलब क्वेश्चन पूछा गया है ये, तो आप देखिएगा ध्यान से इस वीडियो को। तो वरिष्ठ मराठा सरदारों तथा सेनापतियों का आपसी कलह है, ठीक है। तो मराठा सरदार और जो सेनापति थे इनमें आपस में भी ए, मतलब अहम की यानी कि ईगो की भावना हो गई थी, जिसके कारण वे एक दूसरे को नीचा दिखाने का प्रयत्न किया करते थे। उन्होंने इस युद्ध में भी एक दल या एक पक्ष की भावना से सुसंगठित होकर लड़ाई नहीं लड़ी, है ना। नहीं तो क्या होता, नहीं तो आ, मतलब उनको मतलब हार का मुंह नहीं देखना पड़ता, ठीक है। दूसरा है अब्दाली एक अधिक योग्य सेनापति। तो जो ये आपका अहमदशाह अब्दाली है, यह है मराठा सेनापति की तुलना में एक अधिक योग्य सेनापति था। और मराठा सेनापति कौन था? सदाशिवराव भाऊ। वह एक साहसी वीर और साहसी योद्धा भी था, लेकिन अहमदशाह अब्दाली उससे भी अधिक कुशल और योग्य निकला। और पानीपत के तृतीय युद्ध में उसकी व्यूह रचना सदाशिवराव भाऊ की तुलना में अधिक श्रेष्ठ और थी, और मतलब जिसके परिणामस्वरूप अब्दाली की जो सेना वह पूरी तरह से अनुशासित रही थी, ठीक है। अब अगला पॉइंट आता है सदाशिव राव में चारित्रिक दोष। तो जो मराठा सेनापति था सदाशिव राव भाऊ, उसके कई चारित्रिक दोष थे। तो देखिएगा वह क्या है कि जल्दबाजी में निर्णय लेता था और शीघ्र ही धैर्य भी खो देता था अपना। वह अपने प्रमुख सरदारों के परामर्श की उपेक्षा करता था, मानता नहीं था उनको, और वह हठीले स्वभाव का व्यक्ति था। ऐसे स्वभाव वाला जो सेनापति होता है वह अपनी सेना का ठीक ढंग से संचालन भी नहीं कर सकता, जिसके कारण उसको हार का मुंह देखना पड़ा। पेशवा बाजीराव बालाजी बाजीराव का उत्तरदायित्व। आप देखिएगा जो पेशवा बालाजी बाजीराव है वह किस प्रकार से पानीपत के तृतीय युद्ध के लिए उत्तर मराठों की हार के लिए उत्तरदायी था। मराठों की पराजय के लिए जो पेशवा बालाजी बाजीराव है ये मतलब उत्तरदायी था। इसने अहमदशाह अब्दाली की शक्ति का सही अनुमान नहीं लगाया और सदाशिवराव भाऊ को अधूरी युद्ध सामग्री और धन देकर भेज दिया, और वह अपने दो प्रमुख सरदारों होलकर और सिंधिया पर नियंत्रण भी नहीं रख सका। इसके अलावा पेशवा को स्वयं उत्तर भारत के अभियान पर जाना चाहिए था, लेकिन वह नहीं गया। और इससे क्या होता है कि मराठों का यदि वो जाता तो मराठों का मनोबल भी ऊंचा रहता। ठीक है, अगला पॉइंट आता है सदाशिव राव भाऊ की भूलें, यानी कि उसने क्या क्या ऐसी भूलें करी जो वह है युद्ध में हारा। मराठा सेनापति जो भाऊ था, इसने सैनिक इसमें सैनिक सूझबूझ का अभाव था और इसने अपने सलाहकारों की सलाह की उपेक्षा भी करी और गुरिल्ला जो युद्ध पद्धति थी उसको इसने त्याग दिया। उसने रसद का ठीक प्रबंध नहीं किया, यानी खाने पीने का जो सामान है उसको भी इसने ठीक तरीके से इसका भी प्रबंध नहीं किया और व्यर्थ में ही तीन महीने तक अब्दाली की सेना के सामने ये पड़ा रहा। विश्वास राव की मृत्यु के बाद वह अपना मानसिक संतुलन खो बैठा और युद्ध संचालन के उत्तरदायित्व को भुला, उसने भुला दिया था। ठीक है, और फिर आता आपका मल्हार राव होलकर का असहयोग। तो मल्हार राव होलकर है, इसका क्या असहयोग रहा कि जो ये एक मल्हार राव होलकर है, ये है प्रमुख मराठा सरदार था और इसने पानीपत के युद्ध में भाऊ को, मतलब सदाशिवराव भाऊ है, उसको पूरी तरह से सहयोग नहीं दिया। जब दत्ताजी सिंधिया मराठों के प्रबल शत्रु नजीब खां का दमन करने में जुटा हुआ था तो होलकर ने उसे कोई सहयोग नहीं दिया। पानीपत के युद्ध में भी उसने कोई सक्रिय भाग नहीं लिया और मराठों की पराजय के पहले ही नजीब खां की सहायता से जान बचाकर वहां से भाग निकला था। ठीक है, अहमद शाह अब्दाली का तोपखाना। तो देखिएगा मराठों की अपेक्षा जो अहमद शाह अब्दाली है इसके शस्त्र और तोपखाने तोपखाना वो उच्च कोटि के थे। मराठों का तोपखाना अब्दाली की बंदूकों के सामने प्रभावहीन हो गया। मराठों ने अपने भाले, तलवार और पैदल सैनिकों पर अधिक भरोसा किया जो अब्दाली के तेज घुड़सवारों के मुकाबले टिक न सके। अब्दाली के सैनिकों की बंदूकों के सामने मराठों के भाले और तलवार प्रभावहीन सिद्ध हुए। अब्दाली के सैनिक आग्नेय अस्त्रों के संचालन में मराठों से कहीं अधिक निपुण थे। ठीक है, मतलब आ, हम कह सकते हैं कि जो अब्दाली का तोपखाना है ये मराठों की जो आ, सिंपल सी जो सैनिक सेना या फिर उनके जो अस्त्र शस्त्र उनसे काफ़ी मतलब भारी पड़ा था। मराठों द्वारा छापामार युद्ध प्रणाली का परित्याग। तो देखिएगा मतलब कि मराठे हैं उन्होंने अपनी परंपरागत छापामार युद्ध प्रणाली का परित्याग कर अपनी पराजय को आमंत्रित किया था। मराठों के शिविर में उनके परिवार के सदस्यों और सेवकों की भी भरमार थी, जिसके कारण भी उनके रसद के अभाव की समस्या अधिक जटिल हो गई। ठीक है, मतलब ज़्यादा मतलब व्यर्थ के लोग उनकी सेना में थे। मराठा सेना में मराठा सेना में अनुशासन का अभाव था। मराठों की सेना में अनुशासन का अभाव था, जबकि अब्दाली की सेना बहुत अनुशासित थी। ठीक है, मराठा सरदार बहुत अभिमानी थे और अनुशासन को वो एकदम से हेय दृष्टि से देखते थे। मराठा शिविर में भी घोर अव्यवस्था थी और स्थानीय जनता तक का उन्हें सहयोग प्राप्त नहीं मिला, क्योंकि उनमें घमंड था, इसलिए जो लोग थे, नॉर्मल लोग थे, उन्होंने भी उनका सहयोग नहीं दिया। अवध के नवाब तथा रुहेलों द्वारा अब्दाली की सहायता करना। देखिएगा जो अवध के नवाब और रुहेले हैं उन्होंने अब्दाली की सहायता की, इसे मराठों की स्थिति कमजोर हो गई, ठीक है। रुहेलों के जो नेता थे नजीब खां, उसने अहमदशाह अब्दाली को केवल खाद्य सामग्री ही नहीं पहुंचाई बल्कि उसे सैनिक सहायता भी दी। तो मतलब जो अदर शक्तियां उन्होंने भी अब्दाली को सहयोग दिया था, जबकि मराठों को उन्होंने सहयोग नहीं दिया। मराठों का दोषपूर्ण सैन्य संगठन, तो जो मराठे हैं उनका जो सैन्य संगठन है वह भी काफ़ी दोषपूर्ण था। अब्दाली की सेना में साठ हजार सैनिक थे, जबकि मराठों की सेना में पैंतालीस हजार सैनिक थे। अब्दाली की सेना सुशिक्षित सुशिक्षित और अनुशासित थी और युद्ध कौशल में भी अधिक निपुण थी। मराठों के पास मराठों के पास शस्त्र भी अफगान सैनिकों की अपेक्षा अच्छे नहीं थे, ठीक है, अफगानों के पास अच्छे थे। मराठों ने सु, सुरक्षित सेना रखने की कोई भी व्यवस्था नहीं की, जबकि अब्दाली ने छह हजार सैनिकों के एक दल को सुरक्षित सेना के रूप में रखा हुआ, मतलब पीछे छोड़ा हुआ था। पानीपत के युद्ध मैदान में मराठों का तोपखाना भी प्रभावशाली सिद्ध नहीं हुआ, ठीक है। अब देखिएगा मराठों को जाटों तथा राजपूतों का सहयोग प्राप्त न होना। तो मराठों ने राजपूतों तथा जाटों को अपने दुर्व्यवहार से मतलब नाराज कर दिया था और वे इसलिए क्या हुआ कि वे इस युद्ध में तटस्थ रहे। भरतपुर का जो राजा था सूरजमल जाट, उसने भी मराठों का साथ नहीं दिया क्योंकि सदाशिवराव भाऊ ने उसके साथ सम्मानजनक व्यवहार नहीं किया था। इस प्रकार मराठों को अकेले ही अब्दाली और उसके भारतीय मुसलमान सहयोगियों के विरुद्ध लड़ना पड़ा था, ठीक है। अब आता है अब्दाली के सैनिकों में जोश। तो अब्दाली के सैनिकों में जिस प्रकार का जोश था उसका मराठों में एकदम से अभाव था। अब्दाली के सैनिक अपनी मातृभूमि से बहुत दूर लड़ रहे थे, अतः उनके सामने जीवन मरण का प्रश्न था जिसे वे पूरे उत्साह के साथ लड़े। इसके अलावा अब्दाली ने इस युद्ध को जिहाद का रूप देकर भी अपने सैनिकों की धार्मिक भावनाओं को प्रभावित कर उनमें जोश भर दिया। अर्थात अब हम धर्म के लिए लड़ रहे हैं तो धर्म के लिए व्यक्ति कुछ भी कर सकता है, ठीक है। और अगला पॉइंट आता है कूटनीति का अभाव। मराठों में कूटनीतिक योग्यता का अभाव था। उन्होंने अफगानों के विरुद्ध सिखों, जाटों, राजपूतों का सहयोग प्राप्त करने का प्रयास नहीं किया। इसके अलावा मराठों ने सत्रह सौ बावन में मुगलों से संधि करके अदूरदर्शिता का परिचय दिया। इस संधि के द्वारा उन्होंने पठानों, जाटों, राजपूतों आदि को अपना प्रबल शत्रु बना लिया था, ठीक है।
अब देखिएगा मराठों को खाद्यान्न संकट, ठीक है। तो मराठों ने जब पानीपत के कस्बे में अपना पड़ाव डाल दिया तो अब्दाली के सैनिकों और रुहेलों ने उसके, उनके रसद के मार्ग काट दिए और दिल्ली तथा दक्षिण से उनका संबंध तोड़ दिया। इसके परिणामस्वरूप क्या होता है कि उनके शिविर में खाद्यान्न की बहुत कमी हो गई, उनका मनोबल टूटने लगा और जब खाने की सामग्री पूरी तरह से समाप्त हो गई तो उन्हें अब्दाली पर असहाय ही विवश होकर आक्रमण करना पड़ा, ठीक है। तो देखिएगा मतलब मोटा मोटी हम यही कह सकते हैं कि कई कमियां ऐसी थी, यदि वो कमी मराठों में नहीं होती तो ये युद्ध मराठे ही जीतते। थोड़ा सा भी ध्यान वो लोग एकजुट होकर लगाते इस युद्ध में तो पानीपत का तृतीय युद्ध है वह मराठों के पक्ष में ही जाता, ठीक है। तो देखिएगा अब यहाँ तीन चार वीडियो हमने ऐसे बनाए जो पानीपत से संबंधित हैं। तो पानीपत की लड़ाइयाँ हमने पूरी पढ़ ली हैं और आगे के वीडियो में हम इतिहास विषय से संबंधित जो भी महत्वपूर्ण टॉपिक हैं वो आपको पढ़ाएंगे। तो बने रहें YouTube channel IndiaOldDays पे। धन्यवाद।